अस्सलाम वालेकुम। ये देखिए इस बाग का कितना अच्छा फ्रूट सेट है। यहाँ दाएं बाएं या फिर इस एरिया में जितने भी हमने बाग देखे, इतना अच्छा फ्रूट सेट हमने किसी बाग में नहीं देखा। तीन कनाल पर मुश्तमिल ये बाग है। कुल्लू डिलिशियस और डिलिशियस के पेड़ इसमें लगे हुए हैं और इसका फ्रूट सेट कमाल का है, बहुत ही अच्छा। अगर आप गौर से देखेंगे तो आपको ये देखिए, ये आपका यहाँ गोल्डन डिलिशियस का जो है पेड़ लगा हुआ है गोल्ड, और इसका इसकी जो कैनोपी है देखिए कितनी अच्छी तरह से इसको प्रून किया गया है, बहुत ज़बरदस्त। खाली पेड़ नहीं, इसमें हर किसी जो ये पेड़ है उनमें ग्राफ्ट भी किए गए हैं गोल्डन डिलिशियस के, चमोरा के, महाराजी के, और हाई डेंसिटी की जो वैरायटीज़ हमारे पास है वो भी इसमें ग्राफ्ट किया गया है। तो उस वजह से इसका जो फ्रूट सेट है बहुत कमाल का है इस साल। अक्सर बागों में ये देखिए यहाँ पर भी है गोल्डन डिलिशियस का एक ग्राफ्ट किया गया है। एक साइड से पूरा पेड़ लगाया गया है, दूसरी साइड से ग्राफ्ट किया गया है। आपने देखा होगा इस साल इतना अच्छा फ्रूट सेट कहीं पर नज़र नहीं आएगा आपको, या अगर होगा तो बहुत कम होगा। पर यहाँ पर हम हैरान रह गए क्योंकि हमने दूसरे ज़मींदार जो जिसका बाग इसी के साथ है उसमें इतना फ्रूट अच्छा नहीं है जितना इसमें है। तो ज़मींदार ने मेहनत की है, उसने जो नेचुरल पॉलिनेजर्स हैं उनके ग्राफ्ट किए हैं, उनके पेड़ लगाए हैं। ये देखिए यहाँ पर भी आपको मिलेगा गोल्डन डिलिशियस का ये ग्राफ्ट लगाया हुआ है। और ये कहता है कि मैं जो होम मेड मैन्योर होता है, जैसे इनके गाय है, गाय का गोबर सड़ा गला के उसका खाद बना के इसमें इस्तेमाल करते हैं ये लोग। और इस ज़मींदार ने कहा कि वो इसमें पीजीआर का इस्तेमाल नहीं करते हैं, जो भी है जितने भी सेब लगे हुए हैं सब नेचुरल पॉलिनेशन की वजह से लगे हुए हैं और जो होम मेड मैन्योर है वो इसमें लगाया गया है। हमने रिक्वेस्ट की थी इस बागा बाग मालिक से कि वो कैमरा पे आके बात करे, पर वो मना किया, उन्होंने कहा कि नहीं। तो फिर कैमरे के पीछे हमने उनसे बात की और उन्होंने ये सारी जो चीज़ें हमें बताई। तो अगर इंसान मेहनत करे, अगर ज़मींदार मेहनत करे तो फल तो देगा ही अल्लाह, उसकी मेहनत बेकार और रायगा नहीं जाती है। हम सबको चाहिए कि हम मेहनत करें अपने बागों में और सही फसल, सही हमें जो फिर फल मिलेगा। इंशाल्लाह मिलते हैं फिर से। शेयर कीजिएगा वीडियो को।